ये जो प्रॉब्लम हम कर रहे हैं, जो हमने पिछला प्रॉब्लम किया था बिल्कुल उसके जैसा है, लेकिन पिछले प्रॉब्लम में जो हमने ये जो इंक्लाइंड प्लेन का जो सरफेस लिया था वो स्मूथ लिया था, लेकिन यहाँ पे स्मूथ नहीं है, यहाँ पे ये फ्रिक्शन वाला है। यहाँ पे एंगल ऑफ फ्रिक्शन दिया है, फाई की वैल्यू दिया है दैट इज 15 डिग्री, तो हम म्यू की वैल्यू निकाल लेंगे, म्यू बराबर टेन फाइव। यहाँ पे ये वाला डिस्टेंस एक्स निकालना है, जिसके लिए ये वाला जो आपका जो बार है ये कैसा रहा है, हॉरिजॉन्टल रहा है, ये हॉरिजॉन्टल रहा है। तो देखिए हमको एक्स की वैल्यू निकालना, तो पहले हम क्या करेंगे, इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएँगे। तो देखिए इसमें पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट ढूंढेंगे, तो एक पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट यहाँ है, दूसरा यहाँ है। इस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पे दो फोर्सेस लगेंगे, एक तो लगेगा normal reaction that is R one, second यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स भी लगेगा। देखिए यहाँ पे अगर 400 न्यूटन को बिल्कुल आप करीब में लगा देंगे तो ये नीचे चले जाएगा, ये नीचे जाएगा तो ये ऊपर जाएगा। क्योंकि इस पॉइंट पे इसका मूवमेंट नीचे की ओर होना चाह रहा है, तो यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स आप ऊपर की ओर लगाएँगे, कितना लगाएँगे, म्यू आर वन। जब ये वाला पॉइंट नीचे आएगा, ये जो रॉड है यहाँ पे नीचे आएगा तो यहाँ पे कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, मतलब यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स आपका नीचे की ओर लगेगा। तो इस पॉइंट पे पहले आप क्या करें, नॉर्मल रिएक्शन लगाएँगे आर टू। अब इस पॉइंट पर रॉड आपका कहाँ जा रहा है, ऊपर की ओर जा रहा है, तो इस पॉइंट के लिए फ्रिक्शनल फोर्स कहाँ लगेगा, नीचे की ओर लगेगा, that is mu R two लगेगा। अब हमें तो एक्स निकालना है, तो हमें कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम की मदद लेनी पड़ेगी, तो हमको इसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट पहले बनाने चाहिए। तो देखिए हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट बनाने तो पहले हम इनके एंगल्स निकाल लें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल से। तो देखिए ये जो आपका एंगल आएगा ये आपका 60 डिग्री आएगा, क्योंकि ये आपका 60 डिग्री दोनों कैसे एंगल है, करस्पॉन्डिंग एंगल है। तो ये वाला एंगल आपका आ जाएगा 30 डिग्री, क्योंकि ये टोटल 90 होता है, ये 60 है तो ये 30 आ जाएगा। इस तरीके से इसका भी एंगल हम निकाल लेंगे, इसका एंगल ये हॉरिजॉन्टल से निकालेंगे, ये 30 डिग्री है तो ये भी 30 डिग्री आ जाएगा। तो ये जो एंगल आपका बनेगा ये 60 डिग्री बनेगा। अब हम इनके कंपोनेंट बना लें, तो देखिए म्यू आर वन के दो कंपोनेंट बना लेते हैं, एक बन गया mu R one cos sixty, second हमने बना लिया mu R one sine sixty, mu R one आपका हट जाएगा। आर वन के दो कंपोनेंट बना लेंगे, आर वन आपका इनकमिंग फोर्स है तो इसके दो कंपोनेंट भी इनकमिंग बनेंगे, R one cos thirty, second हमने बना लिया R one sine thirty, R one को हटा लिया। म्यू आर टू के भी दो कंपोनेंट बना लेते हैं, ये इनकमिंग है तो कंपोनेंट भी इनकमिंग बन रहे हैं, mu R two cos thirty और ये बन गया आपका mu R two sine thirty, mu R two को हटा दिया। Are to के दो कंपोनेंट बनाएँगे, are to का एक कंपोनेंट इधर बनेगा R two cos sixty, R two का दूसरा component R two sine sixty, अब are to को हटा देंगे। अब हम सिग्मा एच को जीरो करेंगे, जब हम सिग्मा एच को जीरो करेंगे तो हम इसके हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को देखेंगे तो देखिए ये चार आपको हॉरिजॉन्टल फोर्सेस नजर आ रहे हैं। तो देखिए इसका हम एल्जेब्रिक सम करेंगे। हमने इसका एल्जेब्रिक सम किया, हमने क्या लिखा, आर वन कॉस थर्टी इस डायरेक्शन में लग रहा है, पॉजिटिव लिखा, minus mu R one cos sixty लिखा, इसका डायरेक्शन अपोजिट है, minus R two cos sixty लिखा, इसका भी डायरेक्शन देखिए लेफ्ट हैंड साइड है, minus mu R two cos thirty लिखा क्योंकि इसका डायरेक्शन इस साइड है। तो ये पहली इक्वेशन बनी, इक्वल टू जीरो कर दिया हमने। अब हम सिग्मा वी को जीरो करेंगे, वर्टिकल कंपोनेंट का एल्जेब्रिक सम जीरो करेंगे, तो ये देखिए ये आपके वर्टिकल फोर्सेस लग रहे हैं, ये आपके वर्टिकल फोर्सेस लग रहे हैं, इनके एल्जेब्रिक सम को हम क्या करेंगे, इक्वल टू जीरो करेंगे। ऊपर के डायरेक्शन में जो लगेगा उसको हम पॉजिटिव लिखेंगे और नीचे के डायरेक्शन में जो लगेगा उसको हम निगेटिव लिखेंगे। तो देखिए आर वन साइन थर्टी ऊपर के डायरेक्शन में positive, mu R one sine sixty यहाँ पे मैंने लिखा है ऊपर के डायरेक्शन में positive, R two sine sixty ऊपर के डायरेक्शन में positive, minus mu R two sine thirty नीचे के डायरेक्शन में इसलिए निगेटिव, और ये दोनों नीचे के डायरेक्शन में दोनों को मैंने निगेटिव लिख दिया है। तो यहां तक हमने दो इक्वेशन बना ली है। अब म्यू बराबर टेन फाइव हम जानते हैं, यहाँ पे म्यू तो आपको दिया नहीं, लेकिन एंगल ऑफ फ्रिक्शन फाइव की वैल्यू दिया है, तो हम यहाँ पे फाइव की वैल्यू पुट कर देंगे तो म्यू की वैल्यू आ जाएगी, म्यू आपका कितना आ जाएगा, पॉइंट टू सेवन आ जाएगा। म्यू इज यूनिटलेस होता है। लेकिन अभी भी आपकी एक्स की वैल्यू फाइंड आउट नहीं हुई है। हम क्या करेंगे, ये दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके आर वन और are to की वैल्यू निकाल लेंगे। अब एक्स निकालना है तो हमको sigma M equal to zero करना पड़ेगा। जब हम sigma M equal to zero करेंगे तो हम इस पॉइंट पे मोमेंट लेंगे ए पॉइंट पे, तो ए पॉइंट पे इन दोनों का मोमेंट तो जीरो हो जाएगा, इसका भी मोमेंट जीरो हो जाएगा, इसका भी मोमेंट जीरो हो जाएगा क्योंकि वो ए पॉइंट पे ही लग रहे हैं, और इन दोनों का मोमेंट भी जीरो हो जाएगा क्योंकि ये ए पॉइंट से ही पास होके जा रहे हैं। अगर फोर्स उसी पॉइंट से पास होके जाए जिस पॉइंट पे हमको फोर्स का मोमेंट लेना है, तो उस फोर्स का मोमेंट उस पॉइंट पे कितना हो जाता है, जीरो। अब इसके बाद 400 न्यूटन का मोमेंट लेंगे तो कैसा आएगा, क्लॉकवाइज। 200 न्यूटन का मोमेंट कैसा आएगा, क्लॉकवाइज। इसका भी मोमेंट देखिए क्लॉकवाइज, और इसका मोमेंट कैसा आएगा, एंटी क्लॉकवाइज। तो 400 न्यूटन का मोमेंट कितना आएगा, 400 इंटू एक्स। 200 का मोमेंट कितना आएगा, 200 इंटू 1.5 आएगा। देखिए ये जो डिस्टेंस आएगा ये 1.5 मीटर आएगा, क्योंकि टोटल 2 है, 2 में से 0.5 को माइनस कर दीजिए तो ये आ जाएगा 1.5 मीटर। फिर mu R two sine thirty into two लिख देंगे और R two sine sixty into two लिख देंगे और इनका एल्जेब्रिक सम कर देंगे। तो clockwise moment minus anti clockwise moment equal to zero कर दिया। इससे आपकी एक्स की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। एक्स आपका कितना आएगा, 0.744 मीटर। तो अगर प्लेन का प्लेन स्मूथ दिया रहे, देगा तो अपने को फ्रिक्शनल फोर्स नहीं लेना, लेकिन जब यहाँ पे स्मूथ नहीं देगा, फ्रिक्शन वाला देगा, तो आपको फ्रिक्शनल फोर्स को भी कंसिडर करना पड़ेगा।